आज आशीष शो की शुरुआत मैं ग्लोबल फैक्टर से करूंगा कि आज मेरे ख्याल से सबसे इम्पोर्टेंट ग्लोबल क्यूज़ ज़रूरी हैं। देखिए, वीकेंड पर चाइना और मिडिल ईस्ट दोनों में कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं आए। चीन ने जो स्टिमुलस है उसका साइज़ नहीं बताया। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि वो नहीं आएगा, मतलब आना तो है स्टिमुलस। फाइनेंस मिनिस्टर ने क्लियर कर दिया है कि ये आएगा, ठीक है। मार्केट एनालिस्ट जो मैं दो रिपोर्ट्स पढ़ रहा था, दोनों में ये कहा गया है कि चाइना यहाँ से आउट परफॉर्म करेगा और भले ही चाइना रिसेंटली गिरा हो, लेकिन आ, एक दो रिपोर्ट्स में पढ़ रहा था सुबह, हॉर्मज भी मेंशन कर रहे थे कि यहाँ से अभी भी उनको लगता है कि चीन आउट परफॉर्म करेगा, ठीक है। तो और उनके फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा है कि प्रॉपर्टी सेक्टर इसको हेल्प करने वाले हैं वो, और इकॉनमी को मजबूत करने के लिए वो कर्ज भी ज़्यादा लेंगे। मैं क्यों इस पर थोड़ा ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहा हूँ, इससे पहले एक बार आते हैं हम CSI जो चाइना की मार्केट है उसका मोमेंटम जो हो रहा है। 3145 हम 4450 तक गए, वहाँ से हम 3887 तक करेक्ट हो चुके हैं, लेकिन अभी भी 3145 से करीब करीब 700 पॉइंट ऊपर है। तो 50% रैली का रिट्रेसमेंट हो चुका है। यहाँ से अगर चाइना ने वापस रैली करनी शुरू की तो मुझे लग रहा है कि एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा। और मेरा ये मानना है कि एक सेक्टर जहाँ आज भले ही दबाव हो लेकिन आपके लिए वहाँ मौके होंगे, वो है मेटल्स। बाद में बात करूँगा मैं उस सेक्टर की। दूसरी तरफ आ जाइए मिडिल ईस्ट पर, वहाँ पर भी एटलीस्ट वीकेंड तक तो कोई डेवलपमेंट नहीं आई। आज सुबह सुबह भले ही एक हिजबुल्लाह वाली अनाउंसमेंट आ गई थी, लेकिन अभी तक इसराइल ने कोई एस्केलेशन या कोई रिटेलिएशन अब तक तो करा नहीं है, लेकिन रिस्क अभी भी बना हुआ है। और जो क्रूड के बिहेवियर बन रहा है ना आशीष, मुझे लग रहा है कि एक बार वापस अगर क्रूड 80 क्रॉस किया तो थोड़ा मार्केट के लिए नेगेटिव हो सकता है। साइन है वहाँ पर कि दोबारा 80 क्रॉस करने की तैयारी कर रहा है। लेकिन अच्छी खबर भी है। अच्छी खबर यह है कि एटलीस्ट यूएस मार्केट ने इन सबको इग्नोर करना शुरू कर दिया। यूएस मार्केट अपने वापस ऑल टाइम हाई बनाने शुरू किए हैं। वहाँ पर Dow Jones, S and P 500, US market leader है, अगर वो लीड करेगा तो बाकी इंडेक्स भी फॉलो करेंगे। पाँचवें हफ्ते लगातार तेज़ी हुई वहाँ पर और पहली बार 5800 के ऊपर S and P 500, और अब तो नैस्डैक भी सिर्फ 2% दूर रह गया ऑल टाइम हाई से। तो एटलीस्ट सबसे बड़ी मार्केट तो अब इन चीज़ों को इग्नोर करके आगे बढ़ रही है। और जो रेट कट की एक्सपेक्टेशन है जो पच्चीस बेसिस पॉइंट की, 50 तो खैर अब खत्म हो चुकी है, 25 की जो 80% रह गई थी अब वो बढ़कर 90% पर आ गई है प्रोबेबिलिटी। तो इस हिसाब से मेरे ख्याल से ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो मेरा व्यू जो है इस हफ्ते आप इंडिविजुअल स्टॉक्स पर फोकस करें। निफ्टी हो सकता है एक रेंज में रहे, तो इसके लिए बेटर रहेगा कि आप इंडिविजुअल सेक्टर्स, इंडिविजुअल स्टॉक्स पर फोकस करें। लेकिन निफ्टी अगर रेंज से बाहर निकला तो उसके लिए भी तैयार तैयार रहें बेसिकली।
बहुत बढ़िया। तो मतलब।